पर चतिसगड के धमतरी से है जहां राज में लगातार चला जा रही नकसली उन्मूलन अभियान के तहत धमतरी पुलिस को बड़ी कम आबे मिली है बदा दे कि पांच लाह के दो इनामी नकसलीों ने सीता नदी एरिया कमीटी में आत्म समर्पण किया दमतरी स्पी ने बताया कि दोनों के पंदरव वर्षों से नकसलीक शेतर में सकरिये थे जिनके खिलाफ कई आरोप भी लगे हुए हैं बेराल दमतरी के बिते दी तीन दीन में तीन नकसलीों ने आत्म समर्पण किया है यह पूलिस के लिए बेहतर प्रदर्शन माना जा सकता है वहाँ प्रदेश में लगतार नकसलीों का आत्म समर्पण जारी है अब शीका से जट्रव कि में एक मेना की बाद मेरे को घर में ला दिया लेकिन आज पास वहाँ आना घर मैं उधर क्या हो जाने पे मुश्किल है घर में जाने पर रिष्कुली कि मैं नहीं रखोंगा यह पर रह सकूं कि और जंगल में था मैं कुछ दिन के बार उसके बाद सब्सक्राइब जाने कम है जिस परकार से आपको जानकारी होगी राइपुरेंज में लगातार मावादिवरोधी अभियान चला रहे हैं तो उसी क्रम में यादसमर्पण भी है हम हमिशा से एक बात कहते आए हैं कि नकसली लोग परवारों को तोड़ते हैं और पुलिस परवारों को जोड़ती है तो उसी क्रम में शासंगी तो नर्वास आगसमरपण वी अधिया और हम दो नकसली का आज आगसमरपण ने रहे हैं इसमें प्रतम टेकेश है क्योंकि काव साथ रूपेका ये नाम होशेत